Good morning students, class six की Science की बुक में ये हमारा chapter nine the living organism characteristic and habitats, सजीव और उनके लक्षण और उनके आवास ये चल रहा था। तो इसमें मैंने आपको कल तक की वीडियो में जो किसी भी आ, जो है स्थान के जो आवास के जो बायोटिक और Abiotic फैक्टर होते हैं वो आपको बताए थे। जो Abiotic फैक्टर होते हैं वो क्या प्रभाव डालते हैं किसी भी जीव के ऊपर या किसी भी वनस्पति के ऊपर, तो इसको हम जो है इस एक्टिविटी में पढ़ेंगे आज। ठीक है, recall activity five in chapter first. Part एक में जो हमने एक्टिविटी फाइव करी थी उसको याद कीजिए, स्मरण कीजिए। We made sprout from moong and chana seeds. हमने जो है मूंग और चना चने के जो बीज थे उनसे जो है अंकुरण की जो प्रक्रिया थी, जो अंकुरित हुए थे उनकी प्रक्रिया को देखा था। When the seed turned into a sprout, जब जो है बीज अंकुरित हो जाते हैं, it is said to have germinated. तो हम कह सकते हैं कि वह जो है अंकुरित होने लग गए हैं या जो है <clears throat> उनमें अंकुरण की प्रक्रिया शुरू हो गई। This is the beginning of life of a new plant. यह जो है एक नए पौधे की जीवन की उत्पत्ति होती है। Collect some dry moong seeds. आप जो है आप कुछ कुछ मूंग की दाल के कुछ बीज लीजिए। Keep twenty to thirty seeds aside and soak the rest in water for day. बीस से तीस दानों को लीजिए, मूंग के दानों को लीजिए और उन्हें जो है वाटर मतलब पानी में जो है भीगने के लिए एक दिन के लिए रख दीजिए। Divide the soaked seeds from seeds into four parts. इन जो ये दाने हैं, जो तीस दाने आपने लिए हैं मूंग की दाल के, इनको जो है आप चार भागों में विभाजित कीजिए। कि one part completely submerged in water for three to four days. उनमें से जो एक भाग होगा दानों का, उनको आप जो है तीन से चार दिन के लिए पानी में जो है डुबो कर रख दीजिए। Do not disturb the dry seeds and those submerged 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 in water. और जो दूसरा भाग है, जो दूसरा जो भाग है सीड्स का, यानी कि बीजों का, उनको जो है बिल्कुल भी हिलाना डुलाना नहीं है और उनको पानी में जो है भिगा दीजिए। कि one part of soaked seed in a sunny room and another in a completely dark region like a cupboard that does not allow any light to come in. और जो दूसरा भाग है उसे आप जो है एक खुले हुए जिसमें प्रकाश पड़ता हो उससे जो है कमरे में रख दीजिए। और जो तीसरा भाग है उसे आप एक अंधेरे वाले कमरे में एक प्याले में रख दीजिए जहाँ पर जो है जिस कमरे में प्रकाश बिल्कुल ना आता हो। Keep the last part is very cold surroundings, और जो चौथा भाग होगा उसको आप एक जो है बहुत अत्यधिक ठंडे स्थान पर जो है रख दीजिए, जैसे कि रेफ्रिजरेटर में जो है जहाँ पर बर्फ़ जमती है। Rinse them and replace the water every day, जो है इन्हें प्रत्येक को जो है रोज़ धोइए और उनमें से जो पानी है उनको अलग कर दीजिए। What do you notice after a few days, कुछ दिनों बाद जो है आप क्या देखते हैं। Do the seeds in all the five condition germinate uniformly, इन पांचों जो है परिस्थितियों में जो बीज हैं वो एक साथ जो है जर्मिनेट करते हैं, उगते हैं। Do you find slower और no germination any way any of these, क्या आपको जो है इनमें से किसी परिस्थिति में बीज जो है कम अंकुरित या नहीं अंकुरित होने वाली जो है स्थिति आप देखते हैं। Do you realise that biotic factors like air, water, light and heat are important for the growth of plants. आपने अनुभव किया कि जो अजैव घटक होते हैं जैसे कि वायु, पानी, प्रकाश और ऊष्मा, ये जो है पौधे के जो ग्रोथ होती है, वृद्धि होती है, उसको प्रभावित करते हैं। In fact in fact abiotic factors are important for all living organism. वास्तव में जो अजैव घटक होते हैं ये सभी जो सजीव होते हैं इनके लिए महत्वपूर्ण होते हैं। We find that organism exist in very cold as well as very hot climates it. हमने देखा कि कोई जो जीव होते हैं वो बहुत अत्यधिक ठंडे स्थानों पर और कोई जो है बहुत अत्यधिक गर्म स्थानों पर भी अपने आप को अनुकूलित कर लेते हैं। How do they manage to survive, ये किस तरह से जो है अपने आप को उस जगह पर रहने के लिए अनुकूलित करते हैं। Adaptation is the method by which organism get well adjusted to the climate. केवल अनुकूलन के कारण ही जो है प्रत्येक सजीव अपने आप को उस वातावरण में <clears throat> रहने के लिए व्यवस्थित कर लेता है। Adaptation does not take place in a short time. जो अनुकूलन है वो छोटी अवधि के लिए होने वाला, छोटी अवधि के लिए नहीं होता है जो अनुकूलन होता है। Because the abiotic factors of a region also change very slowly, क्योंकि जो अजैव घटक होते हैं उस स्थान के वो धीरे धीरे जो है परिवर्तित होते हैं। Those organism which can not adapt to these changes, जो सजीव जो है उस जगह की अनु, अनु, अनुकूलनता को जो है नहीं अपना पाते हैं वो जो है मृत्यु को प्राप्त करते हैं। And only the adapted one survive, और जो उस जगह के अनुकूलन को जो है उस जगह के प्रति जो है अनुकूलित हो जाते हैं वो जो है उस जगह पर जीवित बचे रहते हैं। Organism adapted to different abiotic factors in different ways, जो सजीव होते हैं वो विभिन्न प्रकार से जो हैं अजैव घटकों को जो है वो प्राप्त करते हैं। This result in a wide variety of organism in different habitats. तो इस प्रकार से जो हमें जो है सजीवों की जो है विभिन्न प्रजातियाँ जो हैं विभिन्न आवासों में जो हैं वो दिखाई देती हैं। Let us look at some habitats. अब हम जो है कुछ आवासों के बारे में पढ़ेंगे। Understood the abiotic abiotic factors and the adaptation of animals in these habitats, और उनके द्वारा समझेंगे कि कैसे जो अजैव घटक होते हैं, अजैव घटक होते हैं, उनमें वह जो जीव हैं, जो जीव जंतु हैं, वो कैसे अपने आप को उस आवास में जो है अनुकूलित करते हैं करके, ठीक है। तो a journey through different habitats, एक यात्रा विभिन्न आवासों की, ठीक है। सम टेरेस्ट्रियल Habitats यानी कि कुछ स्थलीय आवास जो स्थल में पाए जाते हैं। सबसे पहले डेजर्ट, ठीक है। We discuss the abiotic factors of desert and the adaptation in camels. हमने जो है अजैव घटकों के बारे में आ, हमने जो है जो मरुस्थल में रहने वाले जो जो जीव हैं जैसे कि ऊँट, तो उनके अनुकूलन और उस जगह के जो अजैव घटक हैं उनके बारे में पढ़ा है। What about other animals and plants that are found in desert. लेकिन इनके अलावा जो उस मरुस्थल में रहने वाले अन्य जीव और पौधे हैं वो किस तरह से जो है अपने आप को अनुकूलित करते हैं। Do they have the same kind of adaptation, क्या उन सभी में जो है उसी प्रकार का जो है अनुकूलन पाया जाता है। There are desert animals like rats and snakes which do not have long legs that a camel has. मरुस्थल में रहने वाले जीव जैसे कि चूहे और सांप, उनके पास जो है ऊँट की जैसी लंबे टांगें नहीं होती जिससे कि वो ऊष्मा से या रेत पर उत्पन्न जो ऊष्मा होती है जो वापस उनके पेट को लगती है <clears throat> उससे बच नहीं पाते हैं। तो they to stay away from the intense heat during the day, तो दिन में जो मरुस्थल मरुस्थल में रेत के गर्म होने के कारण जो गर्मी लगती है तो उससे बचने के लिए ये जो जीव होते हैं they stay in burrows deep in the sand, वे जो हैं उस रेत में गहरे जो <clears throat> bill होते हैं इनके उनमें रहते हैं। These animal come out only during the night when it is cooler. ये जो जानवर हैं जैसे कि चूहा और सांप जो हैं केवल रात में ही बाहर आते हैं जब जो है रेत ठंडी हो जाती है। Figure 9.5 shows some typical plants that grow in a desert. How are these adapted to the desert? Figure चित्र नौ दशमलव पाँच में दिखाया गया है कि कैसे जो <clears throat> जो विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे हैं वो कैसे जो है मरुस्थल में उगते हैं और कैसे जो है ये मरुस्थल में जो है अपने आप को अनुकूलित कर पाते हैं। एक्टिविटी थ्री इसमें दी गई है, इसको हम देखेंगे सबसे पहले, ठीक है। इसके थ्रू इसको समझने का प्रयास करेंगे। Bring a potted cactus and a leafy plant to the classroom. एक जो है गमले में लगाया हुआ कैक्टस का पौधा जिसमें जो है पत्तियाँ उपस्थित हों उन्हें कक्षा में लेके आइए। Tie polythene bag to the some part of the plants. पौधे की जो पत्तियाँ हैं या जो कुछ अन्य भाग हैं उस पौधे के, उन पर जो है पॉलीथीन को जो है टाइट से, पॉलीथीन की जो पन्नियाँ उनको टाइट से बांध दीजिए। As was done for activity four in chapter seven, जैसा कि हमने जो है पार्ट सात में एक्टिविटी चार करने के लिए किया था। Where we study transpiration in plants, जहाँ हमने जो है पौधों में जो है वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया को पढ़ा था। Leave the potted plants in the sun, और उसके बाद जो गमले में लगा हुआ पौधा है उसे आप धूप में रख दीजिए। जब आप उसके पत्तियों में जो है पॉलीथीन की पन्नियों को जो है टाइट से बाँध लेते हैं and observe after a few hours और कुछ घंटों बाद उसको, उसका अध्ययन कीजिए। What do you see आपने क्या देखा? Do you notice any difference in the amount of water collected in the two polythene bags क्या आपको जो दोनों पॉलीथीन की बैग आपने उन कैक्टस के प्लांट के बाहर बांधी थी उन, उनकी पानी की मात्रा में कुछ अंतर दिखाई दिया? Desert plant lose very little amount little water through transpiration जो मरुस्थल के जो पेड़ पौधे होते हैं, वे बहुत कम मात्रा में जो है वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया करते हैं। The leaves in desert plants are either absent जो पत्तियाँ होती हैं मरुस्थल में उगने वाले पौधों की, उनमें अनुपस्थित होती हैं वेरी स्मॉल या बहुत छोटी होती हैं, और they are in the form of spines या जो है कांटों में जो है रूपांतरित हो जाती हैं। This help in reducing loss of water from the leaves through transpiration और इस प्रकार से पानी की मात्रा को जो है वो वो जो है बहुत कम दो तो इस तरह से जो है वो पानी को जो है बहुत कम मात्रा में वाष्पोत्सर्जन की प्रक्रिया के द्वारा बाहर निकाल पाते हैं। The leaf like structure you see in cactus जो पत्तियों जैसा आकार आपने नागफनी के पत्तों में देखा इनफैक्ट इट्स स्टेम वो जो है उसका तना है। Photosynthesis photosynthesis in this plant is usually carried out by the stems जो प्रकाश संश्लेषण की प्रक्रिया होती है इन पौधों में, वो इनके स्टेम के द्वारा होती है। The stem is also covered with a thick waxy layer जो उनका तना होता है, वो एक मोटी <clears throat> मोम की जैसी लेयर से जो है ढका रहता है which help to retain water in the tissue of cacti जो पानी की मात्रा को जो है वापस उसी में ही जो है रखे रहने के लिए उसकी सहायता करता है। Most desert plants have roots बहुत से जो मरुस्थल के जो पौधे होते हैं, उनमें जड़ें पाई जाती हैं that go very deep into the soil जो जो हैं ज़मीन में बहुत गहराई में गई होती हैं फॉर ऑब्जर्विंग वाटर जिसके कारण वे जल को अवशोषित कर पाते हैं। ठीक है? इसके बाद हमारा जो अगला Habitats है माउंटेन रीजन इसको हम जो है, यानी कि पर्वतों पर्वतों में जो आवास स्थान होते हैं, उनको, उनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। ठीक है?